तो हुलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चेनल में अगर आप भी pen card बनाना चाहते हैं तो अज़से आप घर पर pen card बना सकते है अपने mobile laptop किसे भी आप pen card आपने खुद बना सकते हैं वह कैसे बना सकते हैं तो इस video में आपको सिखाने वाला हों सबसे पहला मैं यह चीज बता देता हूं आपको आपके पास में होना चीज चीज, आधारैक। होगा और जैसे ही आप click link पर click करेंगे तो आप website पर redirect हो जाएंगे तो चलिए मैं आपको mobile screen पर ले जाता हूं और आप pen card कैसे वाना सकते हैं वो मैं आपको सिखाता हूं तो दोस्तों जैसे ही आप website पर आएंगे तो आपको कुछ इस परकार का इसका इंटरफेस दिखेगा जो की एनस डील से यह समंदित हैं तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा अप्लिकेशन टाइप अपना ओनलाइन पर क्लिक करना होगा जैसे आप ओनलाइन पर क्लिक करेंगे परसन बोडी इंडिविडियल्स ट्रस्ट लिमिटेड लिएबिल्लिटीस विज फ़म तो अभी आपको इस पर इंडिविडियल पडिक करszना जैसे आप इंडिविडियलपर क्लिक करेंगे उसके बाद में आपके टाइटल नाम है मिडल नेम तो आप मीडल नेम में आप एंटर कर सकते हैं उसके बाद में अब आपको करना है अपनी डेट वर्थ तो अभी हम यहां पर डेट कर देते यह 18 प्लस वालो के लिए बता रहा हूं मैं तो जैसे 1997 कर लेते हैं और मैं कर लेते हैं और एक में यह हमारी होगा जन्रेट और उसके बाद में मेल आईडी टाइप करने पड़ेगी जो कि हम मेल आईडी टाइप कर लेते हैं तो यह हमने मेल आईडी टाइप कर ली और उसके बाद में मुबाइल नंबर होंगे मुबाइल नंबर रजिस्टेट कर देते हैं और जैसे ही हमने यह मोबाईल नमबर रजिस्टरिए जो हमने मोबाईल नमर एंटर करने के बाद में आपको एक केपचा दिखेगा तो इस केपचे पिर आपको जो से कि इससे exit हो जाते हैं तो आपको वापस वापस इसी website पर आपने जो form बराता उस पर आप जा सकते हैं तो continue with pain application form पर जाएंगे और इसके बाद में आप देखेंगे कि आपका जो data है वो इसमें जो आपने जनम date वगेरा फिल करी थी वो कुछ इस परकार का जाएगा तो आपको सबसे पहले submit digital thought ekyc e-sign paperless तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको इस पर ही रहने देना है क्योंकि आपको documents बेजने कोई जरुत नहीं आप जैसे ekyc करेंगे तो आपका आधार काड जो आपका आधार काड है वो e-sign हो जाए वाले e-sign जो की paperless रहेगा उसके बाद में physical pain card के लिए आपको पूछ रहा है तो इस पर आपको yes कर देना है जो कि आपकी mail id पे भी मिल जाएगा आपको और आपको जो physical card है वो भी आपको मिल जाएगा और जैसे आप करेंगे उसके बाद में आधार के आपके last four digit होंगे त क्योंकि यह जो आदार से data लेता है सारा और उसके बाद में जो आपने नाम बगेरा पता यह बरते और आपको फिर कर देना है jail male gender male कर देना है अगर आप female है तो female कर दे और यह पूछ रहा है कि आपको किसी दूसरे नाम से जाना जाता है तो आपको no कर देना है और फिर कि parents name to be printed on the pen card तो father का नाम हमें print करवाना है अगर आपके father या mother का नाम प्रिंट करवाना चाहते है तो mother का नाम यहाँ पर लिख सकते है नीचे की जो भी की optional है और जैसे हम next करेंगे तो यह पूछ रहा है कि आपके income मलब जो आपके income होती वो किस परकार के होती है salary से income from business से तो आप अगर आप student है तो no income करेंगे अगर आपको किसी परकार की income है तो आप कर देंगे income from other country code है और आप देखेंगे यह सेम तो सेम मोबाइल नंबर यह है जो हमने एड किये तो वह मोबाइल नंबर वो मेल आइडिया गई है इसके बाद में अभी हम करेंगे next और next करने के बाद में area code, AO type, range code, AO अगर आपको यह नहीं पता है तो आपको सबसे पहले इंडियन citizen पर जाना है और जैसे आप इंडियन citizen पर जाएंगे तो अभी हम चले जाते हैं राजस्तान और राजस्तान जाने के बाद में अभी हम चले जाते हैं अपने डिस्ट्रिक जैसे कि हमने में डिस्ट्रिक चूज कर लिया तो यहां पर यह दिक है आपना ओटमेटिक फिल हो गया हमें बढ़ने के कोई जुरत नहीं और उसके बाद में आपको कर देना next और इसे आप next करेंगे तो यह फुरूब और आपको कर देना है तो यह हो गया है यूर अप्लिकेशन सब्मिटेट प्लीज कंफर्म डिटेल और आपको कंफर्म डिटेल करने के लिए पूछा तो सबसे पहले आपकी जो आदार कार्ड के एट नमबर होते हैं फर्स्ट वह एट नमइड कर देना है हम हम तो यह हमने कुछ about 10 तो मैं आदार के एट नमबर एट कर लेता हूं अ है कि हिसी के तो यह जह howm स्मंऩ अम मेक आदा नमबर लगारे तो वो लेनी रहा है तो हम दूसरा क़ला नमबर कर के देखते हैं तो यह आमने ले लिए इसने और जो यह आदार फिल्ट नूमर करते हैं वो डमी है उसके बाद में जैसे आप जाएंगे तो फिजिकल पेंगाड यह आप देख सकते हैं अगर इसमें कोई डिटेल आपकी गलती है तो आप उसमें चिक कर सकते हैं और इसके बाद में अभी आपको कुछ नहीं करना है आपकी ड तो आगर के करेंगे और जैसे आप रोसेट करेंगे तो उसके बाद में का इस बतारा आदार नो ब्यूस प्ल Hade Banging किसे भी payment करेंगे और जैसे आप payment करेंगे आपको एक ID Registry आपको transaction ID मिल जाएगी जैसे transaction ID मिलने के बाद में आप को आगर प्रोसेट करेंगे तो आपको आदार से authenticate करना होगा authenticate करने के बाद में जब आप वापस उस में करेंगे तो आदार OTP आएगा और जैसे आप OTP फिल करेंगे तो यह आपका submitted हो जाएगा और उसके बाद में आपके EKYC जो की NH deal का EKYC होता है वो EKYC के लिए आपको E-Sign के लिए मांगेगा और जैसे आप आदा नमर लगाते हैं और E-Sign करते हैं तो आपके जो आपका आदार है वो आपका जो पेन कार्ड है वो successfully submitted हो जाएगा और इसका token 106 रुपे पॉंड 90 कुछ ऐसे रुपे इसके कटेंगे 107 रुपे के रुपे कटेंगे और आपको जो confirmation है वो आपके email जो registered email ID गरी तो उस पर आपको confirmation आजाएगा जो आपका slip है जो आपका transaction charge था जो भी आपकी slip थी वो आजाएगी और आपका जो form बढ़ा हुआ तो वो आजाएगा और आपका सुमार से सुक्रवार तक कभी भी मनाते हैं तो आपका pain card जहांत तक मुझे बता एक गंटे में आपका pain card आजाएगा लेकिन वो valid नहीं रहेगा उसको valid होने में एक दो दिन का time लगेगा फिर आप उसे use कर सकते हैं और फिर आपका जो physically card है वो आपके पांच से दस दिन में आपके address पर आजाएगा तो आपने देखा कि जो आपने process बता जाएगा तो